सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? मज़े में ना? आज अपनी Hindi Vyakaran की क्लास है। आज हम पाठ क्रमांक सात, सर्वनाम यानी Pronoun, इसके बारे में जानेंगे अगले भाग में, यानी भाग नंबर दो। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। पहले वाले भाग में हमने क्या देखा? सर्वनाम के छह भेद होते हैं। कौन से कौन से हैं सर्वनाम के भेद? पुरुषवाचक, अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबोध, संबंधवाचक और निजवाचक। ये छह सर्वनाम के भेद है। अब एक एक करके जानेंगे। हाँ, पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम। अब पुरुषवाचक सर्वनाम में क्या क्या आते हैं वो हमें ध्यान में ही रखना है। तू, तुम, आप, मैं, हम, वह, वे, यह, ये। तो पुरुषवाचक सर्वनाम में ये सारे सर्वनाम शब्द आते हैं, ठीक है, जिन्हें हम संज्ञा की जगह पे प्रयोग करते हैं। जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए, सुनने वाले के लिए या किसी अन्य के लिए करता है, उसे पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि ये सारे जो सर्वनाम है, हाँ, इसे जब वाक्यों में प्रयोग किया जाता है तो सुनने वाला या बोलने वाला खुद के लिए हो सकता है, वो सुनने वाले मतलब जो सुन रहा है उसके लिए भी हो सकता है, या जो कोई और अन्य है व्यक्ति है तो उसके लिए भी ये इस तरह से शब्द सर्वनाम के प्रयोग में लाते हैं, जिसे हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, अब बोलने वाला, मैं बाजार जाऊंगी या मैं बाजार जाऊंगा, तो मैं ये सर्वनाम आ गया। हम सैर कर रहे हैं, हाँ, वे सैर कर रहे हैं, हाँ, तो ये मैं बाजार जाऊंगा, हाँ, तो ये खुद के लिए, हाँ, बोलने वाला। हम सैर कर रहे हैं मतलब ये बहुवचन में आ गया, लेकिन हम यानी जो कर रहे हैं, जो खुद के लिए बोल रहे हैं कि हम पांच जन चार जन सैर कर रहे हैं, तो हम ये सर्वनाम इस्तेमाल हुआ। ठीक है, अभी सुनने वाला, तू पुस्तक पढ़। अभी हम साम बहन को बोल सकते हैं तू पुस्तक पढ़, हाँ, फ्रेंड को बोल सकते हैं, दोस्त को बोल सकते हैं कि तू पुस्तक पढ़, तो वो सुनने वाला है जिसे हम बोल रहे हैं। ठीक है, अब सुनने वाले को वापस एक बार बोल सकते हैं तुम चित्र बनाओ, हाँ, तो चलो तुम लोग चित्र बनाओ, तो तुम और तुम, तुम और तू, ये सुनने वाला।
वाक्य है, ठीक है। अन्य, अन्य कैसे हो सकता है देखिए, तो वह चला गया, उसे भी बुला लो, किसी अन्य व्यक्ति के लिए ये सर्वनाम यूज किए, तो वहाँ पे कौन से शब्द आए? वह और उसे, ठीक है। सुनने वाला पुरुषवाचक में कौन से आए? तू और तुम, ठीक है। और बोलने वाला मैं और हम, ये सर्वनाम का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। अब दूसरा कौन सा है? निश्चयवाचक सर्वनाम। अब ये ब्रैकेट में दिए हैं कि जहाँ पे निश्चयवाचक सर्वनाम कहाँ कहाँ पे यूज होते हैं और कौन से होते हैं, तो यह, ये, वह और वे, ये शब्द निश्चयवाचक सर्वनाम है और जिन्हें हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो वो वाक्य भी निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे कि देखिए, जिस सर्वनाम का प्रयोग किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति की ओर संकेत करते, करने के लिए किया जाता है उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। आप स्थान बोलिए, कोई वस्तु बोलिए, किसी व्यक्ति के बारे में बोलिए, तो जब हम निश्चित भाव से उन शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उसे निश्चय, हम, हम जानकारी होती है हमें उस बारे में, तो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। अब इन्होंने उदाहरण के तौर पे दिया, देखिए एग्जाम्पल कैसे दिए। यह मेरी गेंद है। अब इसे पता है ये लड़के को कि ये जो इसके हाथ में जो बॉल है या गेंद है जिसे हम कहते हैं, तो यह उसकी है, तो वो निश्चयपूर्वक कह रहा है कि यह मेरी गेंद है। और ये वाक्य में यह, यह शब्द सर्वनाम के स्वरूप निश्चयवाचक सर्वनाम के शब्द में प्रयोग किया गया है, ठीक है। अगला चित्र देखिए, देखिए, हम्म, उसे बुलाओ। हम्म, अब ये दादाजी या नाना जी है जो अपने पोती को कह रहे कि देखो उसे बुलाओ, ठीक है। तो यहाँ पे उसे मतलब उनको पता है कि किसे, तो यहाँ पे भी निश्चयवाचक सर्वनाम जोड़ा गया है इस वाक्य में और वो शब्द है उसे, ठीक है। जहाँ पे निश्चित भाव से हमें पता होता है कि ये निश्चित रूप से ये हमारी वस्तु है या ये स्थान है या ये व्यक्ति है, तब हम निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द व वाक्यों में प्रयोग करते हैं। हम्म? अब तीसरा है सर्वनाम, देखिए कौन सा है भेद, वो अनिश्चयवाचक सर्वनाम।
अब यहाँ पे निश्चयवाचक जिसके बारे में हमें जानकारी होती है, लेकिन जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं होती है तब हम भाषा में अनिश्चयवाचक सर्वनाम यानी कि कोई, कुछ, ये शब्द इस्तेमाल करके किस तरह से हम वाक्य बनते हैं वो हम देखेंगे। जिस सर्वनाम से किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति का बोध नहीं होता, यहाँ पे बोध होता है निश्चित रूप से, लेकिन यहाँ पे किसी वस्तु, व्यक्ति या स्थान का निश्चित भाव से या निश्चित रूप से बोध नहीं होता, उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। हम्म? अब इसके अगले पेज पे उदाहरण दिए वो देखते हैं। अब वो उदाहरण क्या है? अब ये लड़की ने दरवाज़ा खोला है, बाहर कोई खड़ा है, तो देखो वो लड़की कहती है बाहर कोई खड़ा है, तो ये अनिश्चयवाचक कोई ये शब्द सर्वनाम है। ठीक है, यहाँ पे अनिश्चयवाचक सर्वनाम इस्तेमाल किया है कोई शब्द लगा के इस वाक्य में कि उसे पता नहीं है कि निश्चित रूप से कि बाहर कौन खड़ा है, तो बाहर कोई खड़ा है, इस तरह से। ठीक है, अगले चित्र में देखिए, ये दोनों प्लेट में कुछ खा रहे हैं, खाने का सामान है। देखो दाल में कुछ पड़ गया है। अब इन दोनों को ये तो पता नहीं है निश्चित रूप से कि दाल में क्या गिरा है या दाल में क्या पड़ गया है। हाँ, तो एक जतला रहे तो कुछ इस अनिश्चयवाचक सर्वनाम का इधर भी इस्तेमाल किया है और यहाँ पे कोई शब्द का मतलब हमें किसी भी चीज़ का अगर निश्चित रूप से भाव पता नहीं चलता है किसी वस्तु का, किसी व्यक्ति का, तो हम कुछ या कोई इस शब्दों का प्रयोग करके यानी अनिश्चयवाचक शब्द इस्तेमाल करके वाक्य बनते हैं और भाव पहुंचाने का प्रयास करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्रमांक चार, प्रश्नवाचक सर्वनाम। क्या, कहाँ, किधर, कौन। ठीक है, अब प्रश्नवाचक क्या क्वेश्चन आ गया, कहाँ क्वेश्चन आ गया, किधर क्वेश्चन आ गया, कौन। हाँ, मतलब ये प्रश्नवाचक शब्द है। हाँ, तो प्रश्नवाचक जो शब्द होते हैं इनमें क्या, कहाँ, किधर, कौन इस तरह के सर्वनाम लगते हैं, जिन्हें हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। हाँ, पर ध्यान रखिए कि हर प्रश्नवाचक शब्द सर्वनाम नहीं होता। ठीक है, अगर हमें किसी से क्वेश्चन करना है, सवाल करना है, तो हम क्या, कहाँ, किधर, कौन इस तरह के शब्द इस्तेमाल करके प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द इस्तेमाल करके भाषा का प्रयोग करते हैं या वाक्य का प्रयोग करते हैं, लेकिन हर प्रश्नवाचक शब्द सर्वनाम नहीं होता। ठीक है, केवल वही शब्द प्रश्नवाचक सर्वनाम होते हैं जिसका उत्तर संज्ञा या सर्वनाम में मिलता है। अब जैसे कि हम जानते हैं, इस थैले में क्या है? हम्म? अब बेटी अपने पापा से पूछ रही है कि इस, उसको पता नहीं कि इस थैले में क्या है, ठीक है। अब ये चित्र में देखिए, वहाँ कौन खड़ा है। अब इन दोनों को एक को पता होगा, एक को नहीं पता होगा, तो वो सवाल कर रही है अपने दोस्त से कि वहाँ कौन खड़ा है, तो कौन, सवाल आ गया कि नहीं? देखिए यहाँ क्वेश्चन मार्क है। तो थैले में क्या है, तो क्या लगाया, तो ये प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द हुआ। हाँ, तो इस तरह से प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्दों की जानकारी हमने ली। हाँ, इसका जो ये अलग-अलग भेद में सर्वनाम है, तो इनमें कौन-कौन से सर्वनाम शब्द होते हैं, तो उनका अलग से अच्छी तरह से अभ्यास करना है और ध्यान में रख के समझ के ही, हाँ, उनका भेद मालूम भी करना है और समझना भी है। अब पांचवा है संबंधवाचक सर्वनाम। हम्म? अब संबंधवाचक सर्वनाम क्या है? जो सो, जैसा वैसा, जिसकी उसकी। अब इसमें ये सर्वनाम में इस तरह के शब्दों का प्रयोग होता है वाक्यों में, जो सो, जैसा वैसा, जिसकी उसकी, उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग संबंध बताने के लिए किया जाता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। हम्म? उदाहरण, जैसा बोओगे वैसा काटोगे, ठीक है। दूसरे चित्र में क्या बताया, जो परिश्रम करेगा सो सफल होगा। तो अभी जैसा बोओगे वैसा काटोगे, मतलब ये मुहावरा जैसे उन्होंने बताया है एक एग्जाम्पल के तौरे तौर पे या उदाहरण पे तौर पे। तो अब ये बच्चा बहुत पढ़ मेहनत कर रहा है पढ़ाई में, तो उसे ट्रॉफी मिल गई, तो उसने अच्छी तरह से पढ़ाई की करके ट्रॉफी मिल गई, तब उन्होंने इस तरह से प्रयोग किया है मुहावरों के जैसे, जैसा बोओगे वैसा काटोगे। उसने अच्छी पढ़ाई की तो उसको ट्रॉफी मिली। तो कैसे देखिए, जैसा वैसा, ये क्या हो गए, संबंधवाचक शब्द हुए। इसी तरह से यहाँ भी जो परिश्रम करेगा सो सफल होगा। तो दादाजी अपने बच्चे को बता रहे हैं कि जो परिश्रम करेगा उसे सफलता मिलेगी। तो यहाँ पे भी देखो संबंध वाचक सर्वनाम यूज किए, जो और सो, तो जो और सो ये संबंधवाचक सर्वनाम है। तो ये हमने जानकारी अभी ली। हम्म ये भाग यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं अगले भाग में। Thank you.